इस जो आज का टॉपिक हम ले रहे हैं तुमारा जिस पार्ट सेकेंड है पीस पे तो फिल बात करेंगे क्योंकि पीज की पूणिंग चलिए ठीक है तो फूट क्वाइटी के लिए आपने किस किस तरह से प्रूनिंग करनी है किस तरह से नेक्सचेर के लिए आपने इसको रेडी करना है ठीक है तो भी बात करेंगे बाकी कोश्चेन है जो कल भी कम से कम शायद 60 प्लस लोगों ने ये कोश्चेन वड़ से पे करता कि एक्जेक्ट कंफूजन हो रही है समय प्रूनिंग को कि मैं समपल्स क मेंपको फोरूमलाप ताथ ओंजो बार की कंटरीज में फटाता है आपको kun मैं नीस कोई आपने जून जुलाइब को कुछ निभ lecture हो किसी बी किसी एलीवेशन मैं आप लढ़ाल आप सिंपल मैंड में ईयर आपने क्या है नहींते जैसे ही आफ का मिलन कोई मन्थ है किशनि बस जैसे ही आपको लगता है कि मेरा कि मेरा जो हो पीकर शो छेकान वऊबागा कुण radish चुका है У तो द्वेलेमेंट स्टेज चल चुकी है आप उस तैम जो है अपने पूट के साइज के लिए कलर के लिए हर चीज के लिए आप जो है समय पूनिंग आप शुरू कर सकते हैं तीक अब जैसे कल भी तहरे थे कि हम इस सपी करनी है क्योंकि अब रबास अब ही लॉग्डाउन है यह है अभी टाइम है फिर नहीं कोता है कोशिश हम करते है कि जलдी जलदी हम सिख की स्टार्ट कर लेंगे तो अभी तो हमारा भी पिस स्टैज के चल आएब नहीं स्टेज बहूंगे ठीक है वालनेट स्टेज के आगे ही हम जो है पूनिंग स्टार्ट करेंगो उसमें फूट और क्वालिटी के लिए ताकि दूप हमारी प्रॉपर पहुंचे ठीक हो अभी तो पी पे चलिए कि प्रॉपर दूप चाहिए आपकी क्वालिटी फूट बनेगा साइस में बहुत ज अब जो हम लॉकिंग पे ही यहां पर कंसेंटरेट करेंगे और कुछ नी करेंगे तो समप रूनिंग का सेंपल सी बात है कोई भी आपको बोले कि समप रूनिंग का टाइमिंग क्या है ठीक है कंफिोज मत होना कि तेखो हम जैसे दस एक्सपोल्ट आपको मिल जाएंगे वह होता है वह एक जैसी होते सारे सी ठीक है पसको हमने देना क्वालिटी पर द्यान भागी कुछ ने तो सिंपल सा फॉरूमला समप रूनिंग का मैं आपको बता दी है पीज में करो चाहिए से में करो जैसे ही आपको लगता है कि मेरा फूट डवलेमेंट स्टेज में जा चु अब प्रोल्ड प्रांट सा खेंड जैसे आपका यह ज यह वला प्लांट यह ओगा शैद हो का थार्टी प्रस श्यर ओल्ड़ का देऊ दें ने में भी सहम और अलग मैं भी सहम और अलग मैं आप मैंथर यह कि हम बाव चीज नहीं लेनी है तीकि अब यह भी आप बरांश द दिंग लोगाति किल यहां पर आपका कोई डेड़ना हो बाकी जैसे यह पूरा डेड़ हई तो यह कुछ निगा सकते हैं को इसमें बादर शूरू करों इसमें बहल हो इसमेर करना यहत अब सफची अब हमने हैं यह ना है लोक तो आज में पेलियुका ऐसंद आभ ऑद का है ठीक है हमने लोग कहा रहा है यहां पर क्यों कर रहा है यहां पर क्यों कर रहा है यहां लोग किया हुआ है यह यहां पर लोग किया हुआ है कोई ग्रोथ नहीं कुछ नहीं है खाली फूर्ट सारा बड़ फॉर्मेशन हुआ रिच्छे फूर्ट आए देख वन टू थरी फॉर 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 है जिसमें की कुछ एक हम ने बीच में जैसे निकाल भी चुके हैं यहां से, जो आपके टच कर रहे थे, तो अगर यहां दस फूट है इतने में, ठीक है, आप क्या करते हो ब्राशे ब्राशे ब्राशा होगे, और आप क्वालिटी बन पाएगी, दोस्ता आ क्या होगा, यह सेब नहीं है, यहां दो सेब में भी अगर मोटे में मार हो रहे हैं, सेब में तो क्या होगा, सेब में तो यहां पर आपको क्या हो जाएगा, पेपरी बार गाएगा, कब जब आप कहीं भी सिधी आँपे आप कट मार दोगे मोटे में, हाफ इंच से मोटा हो एक इंच तक आप कट मारोगे, तो डेफिनिटली क्या हो जाएगा वो, यहां पर क्या हो जाएगा, पेपरी बागा एगा, ठीक है, पीज में क्या होता है, पीज में अगर आप यहां सीधा कट कहीं भी आप मार दोगे, मालो यह बरांच है, मैं बोलता है, इसको लॉक करो, आ मालो यह बरांच है, यह फ्रोट लगे है, यह बरांच यहां भाली, आपना दो मार डोपियर में कट क्या हो जाएगा, उसका रिझं क्या होगा, यह सुखना स्टार्ट हो जाएगा, तो यह वैसा होता, मोटी बराश प्री बराइगा अगर ललॉक करो आगे वैसे, उससे हो कि आपने जो टॉप ब्लॉक किये वह यहां तो एंगल कर ते या पने किसी शूट पे आपने उपर कट मारा हूं है ठीक है वह क्यों होता है और यह जिसे यह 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 बाइच लेटें यह बांच अब यह यह वाली बांच अगर हमने यहां से आगे नहीं जाना इस प्राश को ठ आपने यहां नहीं किवाइप, में क्या हो जाय है क्वेढ़ा हैं. सारा प्रेशर बौर एलगर, और मैंकि प्रेशर कतों हैं, आप यां बंद कर दեխ तों ऑम जाय तों फerdRadar, बानी इनली प्रेशर में मुता5000 डूर सेद़्, घ्रमिह इंगरं यहां पर जोड है ठीक है फिर क्या हो जाए गां से में तो क्या हो जाएगा बरस्त पेपर बार गएगा पिखे आगए अगयोर सी सुना तुप गए कंकर गांकर क्योंकि यह सैनी पायागा ड्याइवर्ट होन इसलिए क्षिए और या तो मोटी ब्रांच एक इस तरक कहा हमारना है क्लस्टर पर अब मालो हो यह ब्राँच मैंने कंट्रोल करनी यहीं पर ब्लॉक करनी यहां सागे नहीं जाना है वैसे फिलाल मेरे पास आगे इसमें भूट है पर नो मैटर मैं इसको यहीं लोग कर रहा हूँ एक सिंगल आइस के उपर यूपको पतली सी लॉक्ष् है सब्किन हो दुक्त है पर क्या था सेफ यूप कम है तो इतना सेब रोक के कोई जया नुक्सान नहीं होगा है अलिए पहले ही हमारे आटरो मोषन माश्न में जाएगा कोई नुकसान हमाँ बना कर चुके है, 3-4 पीस निकाल गए, ठीक है, तो यह होगी है, पर्मनेंटली लॉक ब्रांच, यहां से आगे ब्रांच नी जाएगी, पीछे को हमने क्रॉप लेनी है, वैसे हमने यह पिछे वैसे ही भरते रहने है, इस तरह से क्रॉप से, ठीक है, यह है ल नए बीम जा रही है, ठीक है, अभी इस पार यह होगा, तो आपने जब भी लॉक करनी है, मालो अब यह वाली मोटी ही ब्रांच आपकी, अब इसको आपने लॉक करना है, कैसे करोगे, देखो आगे दागे, चलो फूटिंग अभी मारे है, अब यह मोटा कटे है, यहां तो क्लिक मारना है, उससे क्या हो जाएगा, सिधा कट मार के, क्यो कि यह तो कम गया वा पहली, तो उससे अगा नुकसान, कोई नुकसान नी होगा, ना ही वो सुखने वाला है, वही पर आपका ब्रस हो जाएगा वो बड, लेकिन अगर आप मोटे में मारते हो, तो वहां पर आप इसको देख लो, यह वाली ब्रांच वहां से आई, अब हमने इसको जब यहां से लॉक करा था, जिके पहले क्रॉपिंग पे नहीं थी, कम थे फ्रूट, अभी क्या हो गया इसमें, यहां से देख सकते हो, यह वर्मट पियाज आपकी, पूरी क्रॉपिंग हो चुकी है अब जितना भी बड़ा प्लांट है, हमने हर ब्रांच को इसको लॉक किया आगे, आप देख सकते हो, अब इसी ब्रांच को ले लो आप यहां से ना, यह ब्रांच आई मैंसे, यह ब्रांच आई, इस पे देखो सारे हमने ऐसे ही लॉक के वे, और आपने कलस्टर पे ही कट म अगर आप कहीं भी मोटे पे कट मारोगे, या किसी वीक पे मारना है, कहीं से आपका मालो वीक शूट जा रहा है, आप वीक पे आप कट मार के उसको लॉक कर सकते हैं, ठीक कोई आपका वीक पोच्छन ने है, वहाँ आप कट मार सकते हो, इसे मालो यह ब्रांच गई ती से इसको अमने उपर क्या कर दिया, वीक पे डाल जाता है, और यहां पे फूट आगया, वीक पे, अब यहां सागे तो जाना नहीं है, बस यह पिछो को बैग गेर मारेगा, और पिछे मारा स्पर आप कई जड़ी हो रहा है, ठीक है, अब यह से यह बारी ब्रांच है, अगर म में यह मोटे में मारूँगा, तो definitely वो क्या है, कैंकर का करना बनेगा, ठीक है, यह पूरा सह भी वहां से पिछे को मारूँगा, लेकि यहां में पहले ब्रेक हैं, यहां पे कट मार के, इसको हलके हलके पिछे, इसको मोमेंट कर सकता हूँ, यह तो एक सिंपल सा वर्मूला किसी भी तरह की पियाज है सबको आप इस तरह से लॉकिंग करके पीछे लाशते हो फूट क्वालिटी के लिए और वर्गमट पियाज में स्पेशली एक बात ध्यानक नहीं है अब देखो आपका पहले फंगस जो मैं आपको बताया था कि रस्टिंग की दिक्कत सब्सदा इस अतना कि पहले यह हें तो यह इस में इतना गर चाप उनख वाली टाइग से उसमें बिलेंगे आपको तो तकहां ऊफी और कौีव तो साफ दाना मिलेगा आपको ठीक है की לח Пр swe नहीं है कोई टैचिंग नहीं है तो दाना बिलकुत साफ ही होगा तो यह है आपकी वर्मट पियस तो आजके लाप पिल्कुत प्यान से प्रोंगिंग करो और इससे यहां देखो ना यहां भी अमने ग्रोथ जा रही है फाल्टों कि ऐसी ग्रोथ है मतलो यह क्या है रस्टी मे यह लॉकिंग पे चला है और इसकी जो क्रॉप है अब जैसे से बड़ेगा आपको दिख जाएगे तो इसमें कम से कम लाश्चे भी मुझे याद इसमें चाहिए ग्यारा या बारा हमने जो है किल्टा में इसमें तोड़ा है तो इसमें हर साल मारा ठीक है कि हमने 10 किल्टा निकालना है तो बस निकालना है ठीक है वो तब होगा जब हमने फाल्तू के ग्रोथे रोकनी है ठीक है फाल्तू कोई नहीं लेनी है प्रपर आपने लॉक पर डालने सारी ब्रांचिस आप लॉक पर डालोगे ठीक है इसमें को ऐसी कोई ब्लंबी ब्रांचिस नहीं दिख र तिसम से ही फूट पे गया है और यह पर निशे यह लोग करके धिर थीर आप में से भार इसमें से बढूर आपके ताकिए पर विंटर में यहां भी आश्ता सिदा ताकि यह पर आना हमेश ख्लाश्तर के पास है जहां और इडी ब्रेक लगी है वैसे वैसे हम इसको पिछ पर अब सारी दैड लेना पड़ेगा लेकिन जब नए फ्लाइट आपका होगा ऊसे अध्यान देना है कि इस सारी ओनी बागने किया जिरूत नहीं है झतने भी निया शूट होगे कभी उनको मत निकालना उनको फसे डालना है जो को थो इस तरह के निया शूट आएगे जैसे यहां तो आप एक आइस छोड़ के क्लिक मार सकते हो ताकि यहीं पे इसका बड़ फॉर्मिशन बन जाए ठीक है अब यह बहुत पराना प्लांट है अब इसमें जो ने शूर जाए वे इन शूर्स को रहने दो भी इनको आपने बिल्कुल नहीं चैड़ना है बिल्कुल छूर्फ है के से नहीं घर्वत अगी है अब यह एक दो आँके छोड़ क आप और सीधा कत माना है ठीक है क्या आपकी आपकी नहीं सेस्टार हुया चैट जाएक ठीक है अपका निया शूर्सा है तो इसको आपने रहने देना है जो हो बी यह चोज़े बैझん ताकि आपका रन्यूव पर चला जाए, आपका प्लाट हर बार रन्यूवल पर चलता रहा है, और जितने भी इस तरह के आपके ये ब्रांचिस होगी, जो आपको फूर्ट में आगे टैच करी है, वो निकाल देनी है, ताकि आपको कल के लिए रस्टिंग की प्राउलम ना करे है, और इस ताकी ग्रोथे यहां दखना है, हम क्या करते हैं आपको कि यह आप देखोगे कहां यह फॉर्मेशन हो गया है, हम इसको यह रहने तो नहीं, कोई फायदा नहीं है, आप सीधा इसको यह से बैक से मार दो इसको एक आपके ऊपर से छोड़ के ताकि एक आँख आपके पास एक मैथर और है कि आप जहां अल्डेडी क्लस्टर बनाएं, यहां पर एक आँख छोड़ के क्लिक मालो, ठीक है, ताकि अब यह यहां पर इस पर स्प्रोट आपका हो जाए, इसली इस प्रोट आपका हो जाए, आगे भाने के जूत नहीं है, बाकि जितने यह इनको भी फिलाल रहने दो, सिरफ वही काटना है, यह दो तीन आँख छोड़ के उपर सिधा कट, जो मेच्वर होगा, ठीक है, जो मेच्वर होगा, उसको मारना आपने है, सारे ऐसे खाली मत करना, यह पैक्टिस आपने अभी छोड़ देना है, वो फिंटर में आप कर सकते को जो आपका मेच्वर होगा, उसको आप इंटर में आप सिधा कट मार के, आप एंगल कट मार के वैसे आप कर सकते हो, ठीक है, तो यह तो था एक सिंपल सा मैथर जो मैं आपको बता रहा था, कि किस्ता से आपने कवर अप करना है, ठीक है, बाकि आगे जहां तक आपने जा इसको निगाल दो, ठीक है, बाकि यह देखो, यह वी उपर से लॉक करी वी हमने, अब यही पी इसमे फूट लगा है, अच्छा फूट लगा हूँ है, अब यह इतनी मोटी ब्रांच है, आप की इतनी मोटी ब्रांच भी आप इसको प्रॉपर उपर लॉपर लॉपर इसको बना है, तो बस यह आपने ध्यान रगना है, कि लॉट पे करोगे, अब यहां पर हूं पे इसको लॉट पे डाल के हमने वापस लाए है, ठीक है, और लॉट हमेशा छोटे, छोटे इसमे में दिखाता हूँ लाष्च चाह की लउकिंग आपको, अब यह इसको लॉट अब पीछे को ही किये स्टार्ट हो रहा है तो इलाओ करने का सिंपला तरिका यह वाला है और कोशिच करना है कि आप मैं में जाने की कोशिच करना है कि जो वह का मैंने उसके वह रहां चीज है वहीं तक आप जाओ उससे आगे जानें कि आपको कहीं भी जरुवत नहीं है जहां पर इस तरह के आपको है जहां भी बहुत सारे कठ्थे हैं वहां से आप एक आता निकाल भी सकते हो ताकि इन फ्यूचर रस्टिंग ना देए ठीक को टैच हो रहा था ना पार इसमें रस्टिंग तो यह चीजे आपने थोड़ी सी देखनी है प्याज में आपका वैसे ही चलेगा सारा अब यहां भी देख लोमने इसको वीग पे रहा था और आगे यह फूट पर आगे और पिछी आपका फूरा यह कैसे बढ़ रहा है बीमें यहीं पर बीम सबंद है और फूट पार्ट ग्राइब कुल्ट अब रहा है यहां फूट इसकी आपका बने की इसकी कौलिटी अची बनेगी क्यों कि यहां आपकी मैन पाई के साथ है निूट्रेशन प्रॉपर लेगा तो इसका और को यहीं पर मिल गया है और इधर का आंसर यहां भी आमने निकाला हुआ है और यहां आपके अपने द्यान अपनी है जहां भी आपके इस तरह की ग्रोथ आ रही है उनको निकाल के आपने जो पीमा है उसको आपने एंडर्जी दे लिए ताकि नेश्चर के लिए भी आपकी क्रॉप लिए पर रेडियों जाए फिर आप बोलतों कि हमारी एक क्रॉप तोड़ती ह है जब आप ऑफिर और अपने हाथ से बनाते हो ठीक है तो फालतों की गोथे देना छोड़ दो अब यह छोट छोटी हमने लॉकिंग की है अब जूरी नहीं कि आप इसको यहीत पर लॉक करो इतना आगे जन की जूट नहीं है देखो हमने क्या क्रॉप के लिए अब हमने क् कर वो था कि देखने कैसे पड़ा होगा है ब्रेक लगी है अगर मैं यहां से कारता हूगा तो आपको डैफिनेटली सुखेगा ठीकर की शिकायत है कि पीछे केंकर का रीजन होई है एक या दो आइस बढ़के उपर सीधा कट मारूगा अभी से क्या होगा ब्रेक अल्यडी सेब कम-कम जाएगा ठीक एकडम से पीछे बैग गया नहीं मारेगा उससे कोई टैंकर की भी दिक्कत आपको नहीं आएगी बस यह प्रोसेस है पूरी प्रूनिंग आपकी वैसी होनी है तो बाकी हम कोशिच करते हैं जल्दी-जल्दी ही हम सेब की स्टार्ट कर लेंगे क्य ठीक हम बाकी हम कोशिच करेंगे जितना जल्दी हम फ्री हो जाए ठीक है उसके बाद हम सेब पे ही फोकस करेंगे फिर थैंक्यू सो मच